दोस्तों, अगर आप फॉल सीलिंग करवाना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने जा रही है। दोस्तों, चाहे आपका घर नया हो या पुराना, जब आप अपने घर के अंदर फॉल सीलिंग करवा लेते हैं तब आपका घर का लुक बहुत ही खूबसूरत दिखाई देता है। पर दिक्कत यह है कि बहुत सारे लोगों को यह नहीं पता होता कि फॉल सीलिंग करवाने का कितना खर्च आता है और मकान मालिक किसी भी कॉन्ट्रैक्टर के चक्कर में फंसकर ज़्यादा पैसा गंवा देते हैं और साथ ही ज़्यादा जानकारी न होने के कारण काम की गुणवत्ता यानी कि क्वालिटी को भी नहीं देख पाते। तो दोस्तों, आप चिंता मत कीजिए, क्योंकि हम आपकी हर एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेकर ऐसे ही आते रहते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आपका किसी भी साइज का रूम हो तो उसका कॉस्ट कितना आता है फॉल सीलिंग कराने के लिए। तो डियर फ्रेंड्स, वीडियो पूरा जरूर देखिए, क्योंकि वीडियो के एंड में मैं आपको बहुत ही आसान तरीका बताने वाला हूं, जिसमें आप सिर्फ रूम की डायमेंशन लिखकर, रूम की लंबाई और चौड़ाई लिखकर आप रूम की कॉस्ट का पता कर सकते हो। मतलब रूम की लंबाई चौड़ाई से ही आपको रूम के खर्च का पता लग जाएगा कि इसमें आपका फॉल सीलिंग में कितना खर्च आने वाला है। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए दोस्तों, ज्यादा देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, वैसे तो पीवीसी, पीओपी और जिप्सम इन तीनों तरह की फॉल सीलिंग कॉमनली की जाती है। तो हमें सबसे पहले यह जानना जरूरी होता है कि इन तीनों में से कौन सी फॉल सीलिंग करानी है। अब दोस्तों, हम यहाँ पर फॉल सीलिंग कंसीडर कर रहे हैं जिप्सम, Gypsum false ceiling. इसका कॉस्ट थोड़ा कम आता है और इसका दूसरा एडवांटेज ये है कि इसमें लगने वाला टाइम बहुत ही कम होता है, क्योंकि इसके रेडीमेड सीट आते हैं जो कि डायरेक्टली फ्रेम के ऊपर फिट करने होते हैं और देखा जाए तो सबसे ज्यादा इसी फॉल सीलिंग का इस्तेमाल भी किया जाता है, इसलिए हम Gypsum फॉल सीलिंग के रेट लेंगे। दोस्तों, एक बात और आपको और ध्यान रखनी है कि यह जो हम मटेरियल के रेट ले रहे हैं यह सब ब्रांडेड मटेरियल के रेट है। ऐसा नहीं कि इस रेट में आप लोकल मटेरियल लेना स्टार्ट करें, आपको ब्रांडेड मटेरियल का ही यूज करना है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जब भी आपको फॉल सीलिंग करानी है तो आपका मेनली खर्च दो चीजों पर डिपेंड करता है। पहली चीज होती है आपका Material Cost और दूसरा होता है Labour Cost. अब Material Cost में सबसे ज्यादा खर्च आता है जिप्सम बोर्ड के लिए और इसके बाद दूसरा पार्ट इसमें आता है कंप्लीट फ्रेमिंग मटेरियल, जैसे कि bottom section, intermediate, angle, screw, fastener, gypsum fibreness, ऐसी सभी चीजें आपको Gypsum फॉल सीलिंग कराने के लिए लग जाती है। तो हम इन सभी चीजों को जोड़ लेते हैं तो बन जाता है हमारा Material Cost, जिसमें आपका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी एडेड है। इसमें ऐसा नहीं कि आपको अलग से ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट देने की जरूरत है। तो यह टोटल Material Cost होता है आपका छप्पन प्रतिशत। अब अगर बात करें पर स्क्वायर फीट में हमारा कितना खर्च आता है, तो हमें पर स्क्वायर फीट पैंतालीस रुपये के हिसाब से हमारा खर्च आता है। और दूसरा हम बात करें Labour Cost की, और इसमें हम कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट भी ऐड कर लेते हैं, तो दोनों को मिलाकर इसमें हमारा चालीस से पैंतालीस प्रतिशत तक खर्च आ जाता है, लेबर और कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट। तो इन दोनों का कॉस्ट हम मिला लेते हैं तो आपका पैंतीस रुपये पर स्क्वायर फीट रेट बन जाता है। जैसे कि हमने पहले कैलकुलेट किया था कि पैंतालीस रुपये पर स्क्वायर फीट हमारा Material Cost आ रहा है और उसके बाद दूसरा कॉस्ट आ रहा है हमारा लेबर प्लस कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट को मिलाकर वह है पैंतीस रुपये पर स्क्वायर फीट। तो अब इन दोनों को जोड़ लेते हैं तो हमारा आंसर आता है अस्सी रुपये पर स्क्वायर फीट। मतलब आपका टोटल जो खर्च बैठेगा वह होगा अस्सी रुपये पर स्क्वायर फीट। अब जो आपका रेट निकल कर आया है दोस्तों, वह रेट मेनली डिपेंड होगा लेबर और Material Cost के ऊपर ही। हालांकि यह रेट थोड़ा कम या ज़्यादा हो सकता है, मतलब यह आपकी लोकेशन के हिसाब से थोड़ा कम या ज़्यादा हो सकता है, पर इससे आपको काम करने से पहले एक टेंटेटिव आइडिया हो जाएगा। मतलब पहले ही आपको पता लग जाएगा कि आपका अप्रोक्सीमेटली कितना खर्च आने वाला है। दोस्तों कुछ मकान मालिक ऐसे होते हैं जो Material को खुद परचेज कर कर ला कर देते हैं, इसलिए हमने Material Cost अलग से निकाली है और Labour Cost अलग से निकाल कर आपको बताई है। अब दोस्तों जिस आसान तरीके के बारे में मैंने आपसे वीडियो के शुरुआत में ही बोला था, अब उस आसान तरीके को अच्छे से जान लेते हैं और समझ लेते हैं। अब दोस्तों मान लीजिए आपका रूम का साइज 10 बाई 10 यानी कि 100 स्क्वायर फीट है और इसमें आपको Material Cost निकालनी है। तो Material Cost आपकी है पैंतालीस रुपये पर स्क्वायर फीट, तो आप 100 से मल्टीप्लाई कीजिए 45 को, तो आपका आएगा पैंतालीस सौ रुपये सिर्फ Material खर्च। और अगर आपको इसी रूम का लेबर खर्च निकालना है तो आपका लेबर खर्च है पैंतीस रुपये पर स्क्वायर फीट, तो आपका लेबर खर्च निकल कर आएगा पैंतीस सौ रुपये। और अगर आपको दोस्तों ओवरऑल इसका खर्च निकालना है labour cost plus material cost, तो वह आएगा आपका आठ हजार रुपये। मतलब दोस्तों आपका लेबर खर्च प्लस Material खर्च मिलाकर बैठता है अस्सी रुपये पर स्क्वायर फीट। तो दोस्तों आपका किसी भी साइज का रूम हो तो आप उसको 80 से मल्टीप्लाई कर लीजिए तो आपका टोटल खर्च निकल कर आ जाएगा। आई होप दोस्तों आज की यह वीडियो आपके जरूर काम आएगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और मेरी आने वाली और भी अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक दोस्तों आप सबको मेरा नमस्कार।